दोस्तों, मेरा नाम है kumkum binwal. Gautam adani ने एनडीटीवी खरीद लिया तो बाकी चैनल भी खरीद लिए क्या? लग तो ऐसा ही रहा है। नहीं तो Gautam adani का अंग्रेजी और हिंदी में कुछ दिन पहले लंबा चौड़ा इंटरव्यू करने वाले चैनलों को क्या आज सांप सूंघ गया है? अमेरिका की रिसर्च फर्म हिंडनबर्ग ने adani के पूरे के पूरे साम्राज्य के को लेकर सनसनीखेज खुलासे किए, कई तरह के सवाल उठाए। आपने किसी भी चैनल में देखा कि इस तरह की खबर कोई चली है? चलो एनडीटीवी में नहीं चली, हमें समझ में आता है, मतलब अपने मालिक के खिलाफ थोड़ी कोई चैनल खबर चलाएगा, लेकिन बाकी चैनलों को क्या दिक्कत है भाई? adani पर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आज एक्चुअली में देश की सबसे बड़ी खबर है और न्यूज़ चैनलों में तो इस बात की होड़ हमेशा से रहती है कि कैसे भी करके एक विरोधी चैनल के मालिक के खिलाफ छोटी सी भी खबर मिल जाए तो दूसरा चैनल जो होता है ना, जो उसका कॉम्पिटिटिव चैनल होता है, कोई भी चैनल दूसरा होता है, उसे धड़ाधड़ दबा के चलाता है ताकि मार्केट से एक कॉम्पिटिटर हमेशा के लिए खत्म हो जाए और दूसरे चैनल को नुकसान पहुंचे। ये हमेशा से रहा है। लेकिन आज चैनल वाले adani को लगे इतने बड़े झटके पर ऐसे चुप हैं कि आप कहेंगे इतना सन्नाटा क्यों है भाई? दोस्तों, बीबीसी ने मोदी जी पर एक डॉक्यूमेंट्री बनाई जिस पर सरकार ने रोक लगा दी। कुछ मुट्ठी भर लोगों ने इसका विरोध किया तो चैनल वालों ने इस पर लंबी चौड़ी डिबेट्स करा दी, प्राइम टाइम में प्रोग्राम कर दिए। जबकि आज आप सड़क पर चलते किसी आदमी से पूछ लेंगे ना तो उसे पता भी नहीं होगा क्या बीबीसी कौन सी डॉक्यूमेंट्री, मतलब लोगों को एक्चुअली में नहीं पता कि क्या है बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री में। लेकिन जिस Gautam adani के शेयरों ने गिरने का रिकॉर्ड बनाकर शेयर शेयर बाजार में, शेयर मार्केट में कत्लेआम मचा दिया है, एलआईसी ने केवल दो दिन में सीधा अट्ठारह हजार करोड़ गवा दिए, उस पर एक डिबेट छोड़िए, ब्रेकिंग न्यूज तक नहीं। क्यों भाई? जो सरकारी कंपनी एलआईसी देश के मिडिल क्लास के लिए भरोसे का दूसरा नाम है, उसे लेकर लोग आज डरे हुए हैं कि adani के चक्कर में कहीं एलआईसी बर्बाद ना हो जाए। क्या उसे लेकर आपने किसी भी चैनल में खबर चलती देखी? ना ना ना, ये मत सोचिएगा कि ये पैसे का मामला है, ना, ये एजेंडे का मामला है। चैनल वाले adani पर इसीलिए चुप नहीं है कि उनकी जेबें गर्म है। चैनल वाले adani पर इसीलिए चुप हैं क्योंकि adani पर सवाल मतलब मोदी पर सवाल। चैनल की सारी डिबेटें, संपादकों की सारी हेकड़ी और एंकरों का सारा एटीट्यूड विपक्ष के नेताओं पर तो फूटता है, लेकिन अगर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली सवाल मोदी जी पर आ जाएं तो उनकी चू करने की हैसियत नहीं है। हिम्मत है तो पूछ कर दिखाएं चैनल वाले कि आखिर क्यों Gautam adani पर सरकारी बैंकों ने या सरकारी कंपनी एलआईसी ने इतना पैसा इन्वेस्ट कर दिया या इतना कर्ज उनको दे दिया। ये पैसा कोई आसमान से तो टपका नहीं है। क्या चैनल वालों को आज ये नहीं पूछना चाहिए था कि अगर adani डूब गया, भगवान ना करे अगर Adani Group डूब गया तो देश के इन सरकारी बैंक और सरकारी कंपनी का क्या होगा?
चैनल वालों को पता है कि अगर अडानी पर सवाल उठे तो कटघरे में मोदी सरकार आएगी, मोदी जी आ जाएंगे, क्योंकि अडानी और मोदी जी की करीबियों को लेकर विपक्ष लगातार सवाल उठाता रहा है। फिर चैनल वालों को विपक्ष के उन सवालों को भी जगह देनी पड़ेगी जो वो पिछले कई साल से हवा की तरह उड़ा रहा है। जो विपक्ष अडानी को लेकर पिछले कई महीनों से सवाल पूछ रहा है, उन सारे सवालों की लिस्ट तैयार करनी पड़ेगी चैनल वालों को। जाहिर है ये सब करने के लिए आज के वक्त में जिगरा चाहिए। इन चैनल वालों की नकली अदालत की फर्जी कटघरे में बिठाकर अडानी से इंटरव्यू करने की हैसियत तो इनकी है, लेकिन असल सवाल पूछने की नहीं है। अंदर की खबर यही है। आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं दोस्तों? comment बॉक्स पर अपनी राय जरूर दें। चैनल को ज्वाइन भी करें, सब्सक्राइब भी करें और अब यूट्यूब ने हर वीडियो में हमें थैंक्स का ऑप्शन दिया है। इसके जरिए आप किसी भी वीडियो में जितना चाहें हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं।